अज हम करने जा रहे हैं आपका असेस्मेंट वोक्षीट 2 सब्जिक्ट साइंस क्लास 10 हमारी देट 5 अगस्त के लिए तो चलिए शुरू करते हैं आज का जो एसेस्मेंट वोक्षीट है यह आपका 20 मार्ग्स का होगा जिसके अंदर दो सेक्षिंट होंगे आपके जो सेक्षि 2 चलिए कर लेते हैं यह असेस्मेंट वोक्षीट और सिम्पल वोक्षीट में क्या फारत है भुट बच्यों ने पूछा था कि समझ नहीं आघुए तो देखो आपकी जो डेली होमवर्क आता है वो तोपको सिम्पल वोक्षीट है लेकिन एसेस्मेंट वोक्षीट क्या है जो मैंम देगी आपको और जिनके basis पे आपके marks लगेंगे जैसा कि आप लोगों को पता है कोरोना की वज़े से पिछले year भी आपके exams नहीं हो पाई तो इस पार कभी जैसे भी exams आप स्कूल नहीं जा रहे हो तो इनके basis पे आपके marks लगेंगे इसलिए बहुत जरूरी है आपको करने इनको आपको नहीं छोड़ना है बिल्कुल भी ठीक है चलिए शिरू करते हैं तो section 1 है आपका read the given paragraph carefully and answer the following questions पहले यह paragraph पढ़ना है और नीचे जो questions उनके answer देने हैं तो आपका paragraph है you are familiar with the number of elements आपने बहुत सारे elements देखी है जैसे iron, silver, aluminium, sulphate, calcium, potassium, copper, carbon, nitrogen, oxygen, etc. इनको हम classify करते हैं दो हिस्तों में metals और non-metals में किसके basis पे इनके जो chemical और physical properties उनके हिसाब से हम इनको दो भागों में बार देते हैं metals और non-metals में जो metals है वो solid होते हैं सिर्फ mercury को छोड के जो liquid होता है room temperature पे, okay? metals solid होते है, hard होते हैं ठीक है? सिर्फ sodium को और potassium को छोड के, जो soft metals होते हैं जिसको हम knife से काट सकते हैं Sonorous होते है metals, sodium और potassium को छोड के, मतलब इसमें टन के से अवाज आती है, sound आती है, lustrous होते हैं बतलब चमकते हैं चमक्दार होते हैं लेड को छोड़के, good conductor of heat और electricity होते हैं इस में से electricity पास हो सकती है, सिर्फ ग्रिफाइट को छोड़के, mallyable can be converted into sheets, mallyable होते हमको sheets में convert किया जा सकता है और ductile होता है इनको wires में convert किया जा सकता है, ठीक है, तो ये हो गया paragraph, आप अब आते हैं हमारे questions पे 5 questions आपके given हैं तो first question है mercury is a metal which is dash at room temperature mercury कैसा metal है जो room temperature पे क्या होता है solid liquid gas या फिर दो नो solid या liquid अभी अभी आपने पढ़ा था जो mercury होता है वो क्या होता है liquid होता है room temperature पर ठीक है सेकिन है आपका which property of metals is used for making bells and strings of musical instrument like sitar and violin जो sitar होता है उसकी जो पतली-पतली strings होती है तारे होती है वो हम कौन सी property की हिसाब से बनाते है metal की तो अभी हमने पढ़ा था देखो सोनरस तो क्या होता है sound होता है कि sound आती है turn की ठीक है malleability हम पतली सी sheet में पतली सी एक चाधर में बदल जेते है metal को पीट-पीट कर ductile उनको तारों में बदल देते है और conductivity उनके अंदर से बिजली electricity पास हो सकती है तो तारों में बदलना मतलब ductility तो कौन सी property के हिसाब से हमने इनको star जो सितार है और voiland है उसकी musical instruments की strings बनाई है तो जो c option है हमारे पास ductility हमारा answer हो जाएगा ठीक है थर्ड है metal x is soft एक metal is soft जिसको knife से cut कर सकती है बहुत reactive air से इसलिए इसको खुला नहीं चोड़ते तो identify करना है कौन सा है ऐसा element magnesium, sodium, phosphorus या फिर calcium कौन सा है ऐसा element तो ऐसा element है अभी मैंने आपको बताया था sodium एन्ने ऐसा है जो बहुत reactive होता है खुले ऐसे हवा में उसको नहीं चोड़ते और यह soft होता है knife से हम इसको easily cut कर सकते ठीक है fourth is aluminium is used for making cooking for making cooking utensils जो बरतन होते हैं aluminium से बनाते बरतनों को तो कौन से property होती है aluminium की जो इसके लिए responsible होती है good conductor of heat होते हैं एक तो sonorous होते हैं ductile होते हैं hard होते हैं तो बताओ देखो good conductor of heat अगर हमें कुछ गरम करना है बरतनों में है ना तो वह होना चाहिए of heat and hard property हमें चाहिए utensils को बरतन बनाने के लिए next is nitrogen is a nitrogen क्या है metal है non-metal है metalloid है या फिर ना metal है ना non-metal है तो देखो nitrogen क्या है gas है mostly metals होते हैं वो solid होते है nitrogen gas है यह क्या है non-metal है तो जो B option है वो हमारा सही होगा ठीक है तो यह आपका जो section 1 है वो complete होता है section 1 में यह 5 mcqs आपको given थी जिसके answers हम कर चुके ठीक है अब next part पे चलते हमारे section number 2 पे अब आपका जो section 2 है section 2 में आपको यह 5 questions given है ठीक है 6 to 10 जो हर एक question आपका 3 marks का है total आपका जो second section है वो 15 marks का है ठीक है तो इनकी solutions करते है चलिए 6th question है आपका it is observed that a pencil sharpener gets attracted by both the poles of a magnet while its body is not attracted by the magnet आपने देखा होगा कि जो आपका sharpener होता है उसमें सी जो एक हिस्सा होता है उसका जो बीच वाला जिससे मतब शार्प होता है ठीक है टो देखो जो पार्ट of pencil sharpener जो attract होता है ठीक है जो magnet से चिपक जाता है वो तो बना होता है लोहिका जो हमारा जो जिसको बोलते है जिस से जो तेज तरार आपका वो होता है जो चिलता है पैंसिल को वो तो आइरन का बना बना होता है और जबकि जो उसकी बोड़ी है जो attract न नम्बर शिक्स नाव नेक्स्ट कुशिण नम्बर सेवन अमेगनिट इस टू पोल्स ठीके दो पोल्स होते हैं नोड पोल और साउथ पोल्स टेट वैदर इस इट विल बी इन एट्रेक्शन और रिपोल्शन तो आपको नीचे ये देखकर बताना है कि इन दोनों पोल्स में होगी या रिपोल्शन होगी मतलब आपस में चिपकेंगे या दूर भागेंगे अगर नोर्थ को नोर्थ से हम आपस में पास में लेकर आएंगे तो रिपोल्शन होगा क्या रिपोल्शन होगा क्योंकि जो सेम होते हैं सेम पोल्स क्या करते हैं रिपोल्स करते हैं और जो आपके falls होते हैं, वो क्या होते हैं, attract करते हैं, तो यहाँ पर क्या होगा, attraction, ठीक है, तो यह हो गया आपका question number 7, clear, now moving to our next question, question number 8, what are electromagnets, how its strength can be changed, electromagnets क्या होते हैं, और इनकी strength को कैसे change कर सकती हैं, तो देखो, यह temporary magnet होती है, जो हम electricity से बनाते हैं, इनको क्या बोलते हैं, electromagnet, the temporary magnet produced by electricity is called electromagnet, इसकी strength को कैसे change कर सकते हैं, the strength of the electromagnet can be changed by, हम इसकी strength को change कर सकते हैं, by increasing or decreasing, क्या चीज बढ़ा की या घटा की, जो current है कोईल के अंदर, उसको बढ़ा की या घटा की, या फिर जो total number of coils हैं, कितनी बार इसको fold किया हुआ है, उसके हिसाब से हम उसको change कर सकते हैं, उसक उतनी ही जादा strong होगी आपकी electromagnet, जितना जादा current होगा, जितने जादा number of coils होगी, जितने कम होगे, उतनी weak electromagnet आपकी बनेगी, clear, तो यह होगया question number 8, now moving to our question number 9, 9th question is, a bar magnet has no markings to indicate its pole, जो bar magnet है, उस पे नहीं लिखा होता है, कि या north pole है, या south pole है, तो how would you find out near which end are its north and south poles located, तो कैसा पतल लगेगा कि कौन सा north pole है, और कौन सा south pole है, तो देखो, एक जो freely suspended bar magnet होती है, वो हमेशा north-south direction में point करती है, आप इसको बीच में छोड़ दो, वो अपने आप घूम-घूम के north और south direction में अपनी जगे बना लेगी, ठीके, तो जो end points north direction की तरफ face कर रहे हैं, वो north pole हो होगा magnet का, और जो end point south की तरफ face कर रहे हैं, वो south pole होगा magnet का, ठीके, तो इस तरीके से जो freely suspended bar magnet है, उससे हम जो हमारे north और south pole है, वो हम पता कर सकते हैं, clear? तो यह हो गया आपका question number 9, now last question of our worksheet, question number 10 है, if a magnet is broken into two pieces, अगर एक magnet को मैं दो हिस्सों में तोड़ दू, तो new magnet बन जाए है ना, उसके भी दो poles बनेगी, justify करो statements को, तो देखो, अगर हम break करते हैं, एक magnet को दो pieces में, हर एक piece एक individual magnet की तरह behave करेगा, और यह एक साथ है, इसको ठीक कर लोगा, ठीके, तो if we break a magnet into two pieces, दो हिस्सों में तोड़ेंगे, तो हर एक piece एक individual, एक अलग magnet की तरह behave करेगा, ठीके, तो उसके अभी भी north और south pole होंगे, इसके, इससे matter नहीं करता, कितना ज़्यादा छोटा है piece magnet का, ठीके न, हमेशा उसके चाहिए वो कितना ही छोटा piece हो, उसके north और south pole हमेशा होंगे, चाहिए हम उसके कितने भी टुकडे कर लें, हर एक टुकडे के अपने आपे north south pole बन जा था, I hope आपको सारे questions clear हो गए है, सबसे पहले यह आपको quit try करने चाहिए, ठीके, उसके बाद यह सिर्फ match के लिए है, समझने के लिए कि आपने कहा mistake की है, क्या गल्दी आपने की है, ठीके, पहले खुद कोशिश करने के कोशिश करें, क्योंकि यह आपका एक तरीके से test होत दे नेक्स वीडियो में, तिल देन, टेक केर, बाई-बाई